हळलो फ्रेंड्स वगते आपका मेरे चैनल में आज आपकी साथ मैं और एक भहुती खुब स्रत मंगल सुत्र की डिजाइन लेके आये हूं जो के दिखने में भहुती खुब स्रत है मंगल सुत्र बनाने कीले मैं नहीं हाप पर लिया इस तरह के किस्टल वाले ब्लैक मोती यहाँ पर लेना है पुरोने के लिए धागा, स्वी, स्क्रू, पहले यहाँ पर हमें धागा लेना है, धाग्यों के यहाँ पर हमें फोल्ड करते हो इस तरह से डबल लेर धागा लेना है, यहाँ पर आप अपने साब से धागा कम जादा कर सकते हो, आपको जितना लंग मंग स सुत्र चाहिए यहां पर आप उतना धागा ले सकते हो धागियों के यहां पर मैंने कट लगा कर इस तरह से बांद दिया है धागियों के यहां पर मैं आगे को रालग अलग कर लेना है यहां पर मैंने इस तरह से सिलाय वाला धागा पुरो लिया है यहां पर में दोनों धाग वाला ब्लैक मूति पूरो लेना है और यहां पर हमें चोटा वाला गोल्ड मूति पूरो लेना है यह देखे इस तरह से इसी तरह से यहां पर हमें एक ब्लैक और एक गोल्ड इस तरह से दस ब्लैक और बिच में इस तरह से गोल्ड मोती पुरो लेना है यहां पर मैंने इस तरह से ब्लैक और गोल्ड मोती को पुरो लिया है यहाँ पर आभी हमें सुईं को अलग-अलग कर लेना है यहाँ पर आभी हमें एक सुईं में इस तरह से एक गोल्ड मोती पुरो लेना है चोटा वाला इसीक साथ यह वाली सुईं में भी हमें एक चोटा वाला गोल्ड मोती पुरो लेना है अब यहाँ पर हमें एक स्विं में एक चोटा वला गोल्ड मोती और एक बड़ा वला गोल्ड मोती फिर से एक चोटा वला इस तरह से गोल्ड मोती पूरो ना है और इस तरह से पकड़ते वे एवाली स्विं से पूरो ना है यह देकी इस तरह से दोनों स्विंग को आईस्ता से खिषते वे मोती को यहाँ परामे उपर के और इस तरह से ले जाना है यहाँ पर आभी हमें एक स्विंग में इस तरह से दो बलैक मोती पूरो लेना है इस तरह से पकड़ते यह वाली स्विंग से पूरो लेना है यहाँ पर दोनों उस्यों को आई इस ता से खिच से मोती को उपर के ओर ले जाना है फिर से यहाँ पराम एक छोटा वाला गोल्ड मोती एक बड़ा वाला गोल्ड मोती फिर से एक छोटा वाला गोल्ड मोती इस तरह से मोती पूरो लेना है फिर से इसे तरह से पूरोते वे मोट्यों को इस तरह से उपर के उले जाना है यह दिकी इस तरह से झाल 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 इसी तरह से यहाँ पर हमें एक गोल्ड मोट्य के लिए और ब्लैक मोट्य के लिए इस तरह से यहाँ पर हमें मोट्यों को पुरूते जाना है इसी तरह से यहाँ पर हमें आगे डिजाइन को बढ़ाते जाना है यहाँ पर मैंने इतना ही डिजाइन को बना लिया यहाँ पर आगे मोतियों को बढ़ा सकते हो तो यहाँ पर मैंने इतना बना लिया है अभी यहाँ पर हमें एक सुमी इस तरह से छोटा वाला गोल्ड मोति पुरो लेना है इसे तरह से यह वाले धागे में भी यहाँ पर हमें एक छोटा वला गोल्ड मोती पूरो लेना है यह देखे इस तरह से आप हमें दोनों सुन को मिलाकर एक गोल्ड मोती पूरो लेना है बड़ा वाला आप देख सकते हैं इस तरह से यहाँ पर हमने इतना ही डिजाइन को बना ले आए बहुत ही खुब सरत हैं आपर हमें इसे पेंडिन को लगा लेना है तो इस तरह से मैंने एक साइड पेंडिन को लगा ले आए इसे भी हाँ पर हमें पेंडिन को लगा लेना है तो इस तरह से स लगा लेना है और एकश्चादा ग़ाया पर हमें कट कर देना है हम नी दोनों साइडी स्कुरू को लगा लिया है एकश्चादा ग़ाया पर हमें कट कर दिया है तो यहाँ पर हमरा आज का ये बहुत ही खुबसरत मंगसुत्र डिजाइन तयार है दिखने में बहुत ही खुबसरत है और बनाने में बहुत ही आसान है तो आपको मेरी आज की ये मंगसुत्र की डिजाइन कैसे लेगी आप मुझे कमेंट करना और मेरे चैनल पर नए हो तो मेरे चैनल को लाइक शेर सस्क्राइब जरूर करें